अब हमको पढ़ना है इंटरनल या प्राइमरी या मेन मेमोरी। बहुत आसान है, हर एक बात आपको समझनी होगी, बहुत आसान टॉपिक है। कभी आता है सवाल मेन, मेन, मेन मेमोरी का और एक नाम बताइए, तो प्राइमरी इंटरनल, वो तो आपको पता है, मुझे पता है आप बहुत इंटेलिजेंट बच्चे हो। अब समझो यार, ये जो रैम है और कैश मेमोरी है और रजिस्टर है और वर्चुअल मेमोरी भी जो आपने पढ़ा वो वोलेटाइल है, टेम्परेरी मेमोरी है। यहां से जो है, जो कि परमानेंट मेमोरी है, नॉन वोलेटाइल मेमोरी है, वो कौन सी है? रोम। रोम मतलब मेन मेमोरी का एक पार्ट रोम वो है परमानेंट और दूसरा पार्ट रैम वो है वोलेटाइल टेम्परेरी, ठीक है। और वोलेटाइल के साथ साथ आपको ये भी पता है कैश मेमोरी भी, रजिस्टर भी, वो भी वोलेटाइल ही है। और ऐसी मेमोरी जो कि धोखे वाली मेमोरी है वो भी वोलेटाइल है, वो साथ में आपको मैंने ऊपर वाली स्लाइड में पढ़ा है। यहां पे मैं ज्यादातर ध्यान दूंगा प्राइमरी मेमोरी पे। देखो आप, रैम जो कि वोलेटाइल है, रोम जो कि नॉन वोलेटाइल है, इन दोनों के बीच में डिफरेंस करेंगे, फिर हम कैश मेमोरी पे आएंगे और बाकी चीजें पढ़ेंगे। और ये प्राइमरी मेन मेमोरी का मतलब ही है सीपीयू डायरेक्टली काम करता है और करंटली प्रोसेस्ड डाटा पे ही इस काम होता है। याद रखना, प्राइमरी मेमोरी और मेन मेमोरी में करंटली प्रोसेस्ड डाटा पे ही काम होता है, करंट, करंटली प्रोसेस्ड डाटा पे ही काम होता है, ठीक है। अच्छा, ये भी सवाल आया एक बार, इसलिए मैंने यहां पे ये भी वर्ड ऐड किया, नहीं तो हम रैम में पढ़ते हैं कि करंटली एग्जीक्यूटेबल डाटा, लेकिन मैंने यहीं पे क्यों किया, क्योंकि एक बार एक क्वेश्चन आया था कि आप इनमें से करंटली प्रोसेस्ड डाटा कहाँ पे इस्तेमाल करते हो। नीचे था प्राइमरी मेमोरी, फिर दूसरा था सेकेंडरी मेमोरी, फिर बोथ था, नन था, आपको प्राइमरी मेमोरी लिखना है। अब सर रैम क्या होता है और रोम क्या होता है? रैम होता है रैंडम एक्सेस मेमोरी, वो हमने पढ़ लिया, रीड ओनली मेमोरी वो हमने पढ़ लिया, पीछे नाम इसका फुल फॉर्म। रैम में रीड भी होता है, राइट भी होता है, यहां पे सिर्फ रीड होता है। अब समझना इस बात को, रीड होने का मतलब होता है पढ़ना, राइट होने का मतलब होता है लिखना, लिखने का मतलब होता है प्रोग्रामिंग करना, लिखने का मतलब होता है कि चेंज करना, डिलीट करना, एडिट करना। तो रैम में डिलीट भी होता है, एडिट मतलब रैम में डिलीट होता है शॉर्ट में, राइट का मतलब होता है कुछ डिलीट करके फिर से उस पर लिखना। अब रोम देखो, ये क्या है, रीड ओनली मेमोरी, मतलब यहां पे राइट नहीं होता, यहां पे आप कुछ लिख नहीं सकते, यहां पे डिलीट नहीं होता, ये परमानेंट होती है, नॉन वोलेटाइल होती है। पावर जाते ही यहां पे आप कुछ लिख नहीं सकते उसके बाद इस मेमोरी पे, यहां पे, यहां पे राइट भी आप कर सकते हो। राइट करने का मतलब पावर जाते ही खत्म हो जाएगा, फिर से लिख लीजिए, पावर जाते ही रैम खाली हो जाएगी, फिर से काम कीजिए, पावर ऑफ होते ही वोलेटाइल है ये, टेम्परेरी है ये, मेमोरी टेम्परेरी है, उसके बाद आप फिर से लिख लीजिए, फिर से काम होगा उस पर, फिर से उस मेमोरी के ऊपर कुछ लिखा जाएगा।
रीड ओनली मेमोरी क्या है? सिर्फ एक बार लिखा जाता है सर। अच्छा, रीड ओनली मेमोरी होता है रीड ओनली मेमोरी, राइट तो नहीं किया जाता, मगर सर जब कुछ लिखेंगे नहीं तो कैसे रीड करेंगे? जब बुक पे हम कुछ लिखते हैं फिर ही रीड कर सकते हैं, लैपटॉप पे कुछ लिखेंगे तभी तो रीड कर सकते हैं। कोई कहां कोई लिखी बात ही रीड की जाती है सर। रीड ओनली मेमोरी में आप राइट तो नहीं कर सकते, लेकिन पहली बार जब मैन्युफैक्चरिंग हो गया है, रीड ओनली मेमोरी जब बन गया है, तो पहली बार उस पर राइट भी हो गया है, प्रोग्रामिंग भी हो गई है। हाँ, फिर से आप प्रोग्रामिंग नहीं कर सकते, फिर से आप रीड नहीं कर सकते, सॉरी, फिर से आप राइट नहीं कर सकते। तो रीड ओनली मेमोरी का मतलब होता है आप सिर्फ रीड कर सकते हो, राइट नहीं कर सकते। मगर हाँ, पहली बार जब मैन्युफैक्चर वो हो गया, मैन्युफैक्चर वो हो गया, उस टाइम आप, उस टाइम प्रोग्रामर ने उसके ऊपर प्रोग्रामिंग की है, उसके ऊपर लिखा हुआ है, हाँ वो आप चेंज नहीं कर सकते हैं नॉर्मल सेंस में। हाँ, कुछ ज्यादा एक्स्ट्रा बर्डन उठा के चेंज कर सकते हो उसके टाइप्स। नॉर्मल केसेस में रीड ओनली मेमोरी में सिर्फ रीड होता है, राइट नहीं होता। प्रोग्रामिंग आप फिर से नहीं कर सकते इस, लेकिन कुछ खास कंडीशंस में आप जबरदस्ती उसके ऊपर प्रोग्रामिंग कर सकते हो, उसके टाइप्स हम पढ़ेंगे। सर अभी तक तो हमने इतना समझा, रैंडम एक्सेस मेमोरी में राइट भी होता है। क्यों? क्योंकि खत्म होती है मेमोरी, फिर से उसके ऊपर लिखा जाता है। रीड ओनली मेमोरी खत्म नहीं होती, खत्म नहीं होती, खत्म नहीं होती, तो उसके ऊपर राइट नहीं किया जाता। देखो जब आप कुछ मिटाओगे तभी तो राइट करोगे ना, ये तो मिटती नहीं मेमोरी, इसलिए उसके ऊपर रीड राइट नहीं होता। लेकिन हाँ, रीड कैसे करते हो जब राइट नहीं होता? सर एक बार तो पहली बार प्रोग्रामर ने उसके ऊपर प्रोग्रामिंग की है, मैन्युफैक्चरिंग के टाइम उसके ऊपर लिखा जाता है, उसके अंदर सेविंग की जाती है कि क्या क्या लिखा जाएगा, क्या क्या उसके अंदर होगा, ठीक है। अच्छा, अब यहां तक तो ठीक है, आप समझो इस बात को। रैम जो है ना, वो एक बात याद रखना कि जो ये स्पीड ऑफ रैम है वो डबल डाटा रेट से स्पीड मेजर की जाती है या मेगा हर्ट्स में स्पीड की मेजर की जाती है। रोम की भी डबल डाटा रेट में या मेगा हर्ट्स में स्पीड मेजर की जाती है। ये प्राइमरी मेमोरी की आप बोल सकते हो, यहाँ पे एरो मत समझना। इसीलिए जब मैं ये नोट्स देता हूँ ना तो गलतियां होती हैं नोट्स में, तो जो बच्चे डायरेक्टली सिर्फ नोट पढ़ते हैं ना, उनके दिमाग में गलतियां ही गलतियां रह जाती है। अरे नोट को देखो, जो मैं पढ़ा रहा हूं कुछ गलतियां भी निकाल रहा हूं। तो याद रखना रोम, रोम और रैम में मेजर किया डाटा है, data speed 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 इनकी देखी जाती है, सॉरी स्पीड इनकी देखी जाती है डबल डाटा रेट में, डीडीआर में या मेगा हर्ट्स में, ठीक है ना। अब हर्ट्स आपको पता है ना भाई, प्रोसेसर की स्पीड हर्ट्स में मेजर की जाती है। शायद मैंने आपको बता दिया होगा कि ना बताया, लेकिन याद रखना प्रोसेसर की स्पीड हर्ट्स में ही मेजर की जाती है, या कंट्रोल या हम कंट्रोल सिग्नल्स में उनको मेजर करते हैं, ठीक है ना। अच्छा ठीक है, आ, क्या क्लॉक, क्लॉक, हाँ क्लॉक साइकिल्स में भी उनको मेजर किया जाता है। चलो कोई बात नहीं, मैं आप, आप, आपको बता दूंगा, फिलहाल इतना जम समझो कि चलो भाई इस, इस बात को बोल ही जाओ, लेकिन अगर आप याद रखना चाहते हो तो रख लो। डबल डाटा रेट या मेगाहर्ट्ज में इनकी स्पीड को मेजर किया जाता है। रैम में दो टाइप्स है, स्टैटिक रैम, डायनेमिक रैम, लेकिन दोनों के दोनों कंडीशन में वोलेटाइल है, टेम्पोरेरी है, क्योंकि रैम है टेम्पोरेरी। फिर सर स्टैटिक रैम और डायनेमिक रैम में फर्क क्या है? अक्सर यहां से सवाल आते हैं, इसको मैं नजदीक करूंगा क्योंकि यहां से सवाल बनते हैं। सर स्टैटिक रैम में भी टेम्पोरेरी MEMORY है, डायनेमिक रैम में भी टेम्पोरेरी MEMORY है, फर्क कहां है याद रखना। स्टैटिक रैम में आप रिफ्रेश करते हो, sorry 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 sorry, static RAM में रिफ्रेशमेंट की जरूरत नहीं होती, नहीं होती, नहीं होती, रिफ्रेशमेंट नॉट रिक्वायर्ड पीरियोडिकली। आप डायनेमिक रैम में रिफ्रेश करना पड़ता है पीरियोडिकली, नहीं तो डायनेमिक रैम से सारा डाटा गायब हो जाएगा। क्यों? क्योंकि डायनेमिक रैम में डाटा रहता है कुछ मिली सेकेंड्स के लिए, बार बार रिफ्रेशमेंट करनी पड़ती है या तो ऑटो रिफ्रेश पे रखना पड़ता है, लेकिन यहां पे कोई रिफ्रेशमेंट की जरूरत नहीं, यहां पे रिफ्रेश करना पड़ता है आपको पीरियोडिकली, नहीं तो डाटा विद इन मिली सेकेंड्स खत्म हो जाएगा। पढ़ेंगे हम, देखो यहां पे सर रिफ्रेशमेंट की जरूरत नहीं पड़ती, क्यों? क्योंकि यहां पे आप स्टोर कर सकते हो data till power is on, till power supply है, सप्लाई लिखा है यहां पे, तो जब तक पावर की सप्लाई है तब तक स्टैटिक रैम चलता है, पावर की सप्लाई खत्म हुई स्टैटिक रैम से डाटा खत्म, ठीक है सर, इसीलिए हमको रिफ्रेशमेंट की जरूरत नहीं है। दूसरा यहां पे आते हैं, डायनेमिक रैम में रिफ्रेशमेंट की जरूरत पड़ती है पीरियोडिकली या ऑटो रिफ्रेश पे रखना पड़ता है आपको। क्यों? क्योंकि यहां पे स्टोर डाटा होता है तब तक नहीं जब तक पावर होगा, ना ना, फ्यू मिली सेकेंड्स के लिए, अरे कुछ सेकेंड्स के लिए स्टोर डाटा किया जाता है। डायनेमिक रैम में बार बार डाटा खत्म होता है, ठीक है ना, बार बार खत्म होता है, इसीलिए डायनेमिक रैम चीप होती है, उससे काम करना बहुत मुश्किल होता है। अक्सर प्रोग्रामर्स उस पर काम करते हैं और प्रोग्राम मतलब उस पर काम करना अक्सर मुश्किल होता है, तभी तो चीप है, स्लो भी होता है, पढ़ेंगे, टेंशन मत लीजिए। दूसरा भी रीजन है यहां पे रिफ्रेशमेंट नहीं जरूरत, और यहां पे रिफ्रेशमेंट पीरियोडिकली, दूसरा भी रीजन है, वो पता है क्या है? कैपेसिटर और ट्रांजिस्टर की वजह से होता है, पढ़ेंगे हम, टेंशन मत लीजिए। देखो इसमें याद रखना आगे, एक सेकेंड, अब ये वाली जो स्टैटिक रैम है वो फास्टर है और कॉस्टली है, और ये मैंने आपको बोला स्टोर करता है डाटा जब तक पावर सप्लाई हो। ये बना हुआ है फ्लिप फ्लॉप्स का। देखो फ्लिप फ्लॉप क्या करता है, वो स्टोर करता है बिट ऑफ इंफॉर्मेशन को, एक बिट को फ्लिप फ्लॉप स्टोर करता है। अब इसमें बहुत सारी चीजें हैं, लैच क्या होता है, फ्लिप फ्लॉप क्या होता है, डी फ्लिप फ्लॉप क्या होता है, अब उस पर मैं, मैं जाना नहीं चाहूंगा यहाँ पे, वो तो इंजीनियरिंग वाले पे हम चले गए, वो तो मेरी अपनी ब्रांच है इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग, क्योंकि मैंने, आ, इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग में, मतलब मैंने बीटेक और एमटेक किया है और मेरी स्ट्रीम इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग ही थी, लेकिन यहां जाने का कोई मतलब है ही नहीं मेरे भाई। अब याद रखना उसके बाद, हाँ भाई फ्लिप फ्लॉप क्या करता है, स्टोर करता है बिट को। अब और याद रखना इसका नुकसान, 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 मोर पावर यूज लेता है स्टैटिक रैम, स्टैटिक रैम ज्यादा पावर लेता है। हम्म, ठीक है। अब डायनेमिक रैम क्या है, रिफ्रेशमेंट की जरूरत है, स्लो है, चीप है, स्टोर करता है डाटा लेकिन कुछ मिली सेकेंड्स के लिए, और यहां पे कैपेसिटर और ट्रांजिस्टर यूज होता है, और फायदा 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 डायनेमिक रैम का, पावर कंजप्शन, लेस पावर ये यूज करता है, पावर कंजप्शन कम है। अब याद रखना यहां पे पीरियोडिकली रिफ्रेशमेंट तो मैंने आपको बोला, लेकिन साथ में और एक बात याद रखना, कैपेसिटर यहां पे स्टोर करता है। अच्छा कैपेसिटर क्या करता है, स्टोर करता है इंफॉर्मेशन, स्टोर करता है डाटा को। आपने सुना होगा ना, पावर को स्टोर करता है कैपेसिटर, अरे सुना होगा आपने। ट्रांजिस्टर जो है ना, ट्रांजिस्टर वो क्या करता है, वो एम्पलीफाई करता है सिग्नल को। यहां पे आप स्टोर करते हो कैपेसिटर में, ट्रांजिस्टर एम्पलीफाई करता है। मैंने एम लिखा है, एस लिखा है, इसलिए ताकि शायद आप मत भूल जाओ, तो नोट पे नजर पड़ते ही एम मतलब एम्पलीफाई करना, सिग्नल को स्टोर करना, यहां पे कैपेसिटर का काम है स्टोर करना। अब एक बात जानो, ये कैपेसिटर आपने सुना होगा गर्म भी होता है, आपने देखा होगा चार्ज को स्टोर करता है, पढ़ा होगा आपने, चार्ज को स्टोर करता है तो ये गर्म भी होता है, गर्म भी होता है तो कुछ बुक्स लिखती हैं, इसीलिए रिफ्रेश करना पड़ता है पीरियोडिकली। क्यों करना पड़ता है रिफ्रेश पीरियोडिकली? एक तो कैपेसिटर गर्म होता है क्योंकि वो चार्ज को स्टोर करता है, और यहां पे few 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 milli seconds के लिए ही डाटा स्टोर रहता है। यहां पे अरे भाई जब तक पावर ऑन हो तब तक डाटा स्टोर होता है, उससे ज्यादा क्यों नहीं स्टोर होता है डाटा? अरे क्योंकि हम पढ़ रहे हैं वोलेटाइल, वोलेटाइल रैम, रैम में तब तक डाटा रहेगा जब तक पावर सप्लाई है। पावर सप्लाई खत्म, डाटा खत्म।
हम रोम पढ़ेंगे, उसके बाद कैश मेमोरी। रोम जो है non volatile memory, permanent memory, power खत्म होते भी कुछ नहीं होगा, वहीं पे वहीं पे वो सामान, वहीं पे वो डाटा रहेगा। अब रीड ओनली मेमोरी जो है इसमें राइट रिटर्न आप नहीं कर सकते हो, आप लिख नहीं सकते, आप सिर्फ रीड कर सकते हो। हाँ हाँ रिटर्न होता है, ये प्रोग्रामिंग होती है, मगर एक ही बार एट जबकि मैन्युफैक्चर करा, करा जाए वो। रोम के भी कुछ टाइप्स है, एक तो होता है P ROM. P ROM same है रोम ही, रोम का मतलब दूसरी शक्ल पी रोम ही है, ठीक है, और रोम का मतलब पी रोम ही होता है, लेकिन उसके और भी कुछ टाइप्स है जैसे ई प्रोम और E E P R O M, पढ़ेंगे इसको, याद रख लीजिए। पी रोम क्या होता है? Programmable read only memory. इस प्रोग्रामेबल रीड ओनली मेमोरी का मतलब होता है कि प्रोग्रामिंग के टाइम पे, स्टार्टिंग पे आप इसको, इस मेमोरी को एक बार एक टाइम प्रोग्रामिंग कर सकते हो, उसके बाद नेवर आप उसको चेंज कर सकते हो। प्रोग्राम बना के आपने डाल दिया, उसके बाद रीप्रोग्रामिंग नहीं होगा, उसके बाद आप ऊपर उसके, उसके ऊपर रीराइट नहीं कर सकते, फिर से नहीं लिख सकते। वन टाइम प्रोग्रामिंग होता है, वन टाइम रिटर्न होता है, लिख जाता है उसको, उसके बाद आप उसको चेंज नहीं कर सकते, बिल्कुल भी नहीं। चाहे आप इलेक्ट्रिकल लाइट से चेंज करना चाहो, चाहे आप सॉरी यूवी लाइट से चेंज करना चाहो, वो चेंज बिल्कुल भी नहीं होगा। पहली बार उसके ऊपर लिखा जाएगा, प्रोग्रामिंग की जाएगी, उसके बाद फिर से नहीं लिखा जाएगा, फिर से प्रोग्रामिंग नहीं की जाएगी। ओटीपी इसको बोला जाता है, वन टाइम प्रोग्रामिंग, एक बार प्रोग्रामिंग बात खत्म, उसके बाद फिर से उसको आप चेंज नहीं कर सकते, प्रोग्राम के ऊपर आप फिर से नहीं लिख सकते। वन टाइम प्रोग्रामिंग का मतलब होता है एक बार लिखना, बार बार नहीं लिख सकते। हाँ हाँ, ई प्रॉम में और ई पी रोम में जबरदस्ती आप लिख सकते हो, जबरदस्ती आप चेंज कर सकते हो। कैसे? आपने erasable programmable read only memory एक ऐसी मेमोरी है जहां पे आप डाटा तो परमानेंटली स्टोर होता है भाई, जब लाइट चली जाती है, लाइट चला जाता है, लाइट चली जाती है तो परमानेंटली होता है डाटा स्टोर, ठीक है, लेकिन लाइट चले जाने के बाद परमानेंटली तो डाटा स्टोर है, लेकिन आप उसको मिटाना चाहते हो, हटाना चाहते हो उस डाटा को, तो ई ई पी रोम एक ऐसा टाइप है जिसमें आप हटा सकते हो यूवी रेज के जरिए। Erasable programmable read only memory से डाटा हट जाता है, इरेज किया जाता है यूवी लाइट से। आपने अगर डाटा हटाना है तो जो भी आपके पास वो डाटा है वो आप लीजिए, सनलाइट में रख लीजिए, या आप आर्टिफिशियली यूवी रेज प्रोड्यूस कीजिए, फिर जब उसके ऊपर पड़ते हैं तो वहां पे वो सारा डिलीट होता है। Erasable programmable read only memory का दूसरा नाम इसीलिए है।
Ultraviolet erasable programmable read only memory, ultraviolet erasable programmable read only memory. क्यों? क्योंकि ई प्रॉम अल्ट्रावायलेट लाइट से ही इरेज होता है वहां से डाटा। अच्छा, electrically erasable programmable read only memory क्या होता है? इलेक्ट्रिकली, इलेक्ट्रिकली मतलब इरेज आप कर सकते हो इलेक्ट्रिकली। अरे भाई ये सारे नॉन वोलेटाइल है, ये इरेज नहीं होते जब पावर ऑफ होगा ना ना, लेकिन पावर ऑफ होने पे कोई चांस ही नहीं। भाई ये आप सोच रहे होगे ना सर आपने बोला, आपने बोला, आपने बोला ये है परमानेंट नॉन वोलेटाइल, लेकिन आप कैसे फिर इसको इरेज कर सकते हो? अरे जबरदस्ती इरेज की बात हो रही है। परमानेंट नॉन वोलेटाइल पता क्या होता है? पावर ऑफ होने पे डाटा लूज नहीं होगा। यहां पे पावर ऑफ होने की बात नहीं हो रही है, यहां पे पावर ऑफ तो छोड़ो, यहां पे जबरदस्ती हटाने की बात हो रही है। इलेक्ट्रिक आप यूवी रे से करोगे तो इरेजेबल प्रोग्रामेबल, आप इलेक्ट्रिसिटी से करोगे तो electrically erasable programmable read only memory. ठीक है, बताइए मुझे ई प्रॉम में आप हटा सकते हो डाटा किससे? यूवी लाइट से कि इलेक्ट्रिसिटी से? सर यूवी लाइट से, तभी तो इसको यह भी नाम है। इसमें आप डाटा हटा सकते हो इलेक्ट्रिसिटी की वजह से, तभी तो इसका नाम यह है electrically erasable programmable read only memory. इनकी फुल फॉर्म सर आपने क्यों नहीं लिखी? ऊपर देखो ना पहली स्लाइड में मैंने लिखा हुआ है, वहां पे जाके चेक करो और अपनी नोटबुक में भरो। अब है लास्ट में कैश मेमोरी। कैश मेमोरी भी वोलेटाइल है, मतलब वोलेटाइल का मतलब होता है पावर ऑफ होते ही डाटा खत्म। नॉन वोलेटाइल का मतलब होता है पावर ऑफ होते ही डाटा नहीं खत्म। नहीं तो भाई सेकेंडरी मेमोरी जो आपने ऊपर बना ना, जो नॉन वोलेटाइल है, इसमें भी आप डिलीट कर सकते हो भाई जबरदस्ती, लेकिन हां सीडी में जो है पावर खत्म होते ही वो मूवी वहीं पे रहती है। मेमोरी कार्ड में जो है पावर ऑफ खत्म होते ही, पावर ऑफ होते ही वो मेमोरी कार्ड का डाटा वहीं रहता है, इसीलिए इनको बोला जाता है परमानेंट। ऐसा नहीं कि आप मेमोरी कार्ड से हटा नहीं सकते, डिलीट नहीं कर सकते। अरे डिलीट तो हम कर सकते हैं, ठीक है, तो नहीं तो ये सारे के सारे नॉन वोलेटाइल, मतलब समझ आ गया आपको आप। अच्छा, इसीलिए इनको बोला जाता है परमानेंट। परमानेंट का मतलब ये नहीं है कि आप डिलीट कभी नहीं कर सकते, परमानेंट का मतलब है पावर खत्म होते ही ये लूज नहीं हो जाएगा ये डाटा। अच्छा, कैश मेमोरी जो है लास्ट में कैश मेमोरी मैंने आपको समझा दिया। देखो कैश मेमोरी क्या है, इससे स्पीड बढ़ जाती है। क्यों? क्योंकि मैंने आपको बोला कैश मेमोरी, प्राइमरी मेमोरी या खासकर रैम, रैम खासकर रैम, रैम प्राइमरी मेमोरी में भी रैम और सीपीयू के दरमियान कैश मेमोरी होती है, इसलिए स्पीड बढ़ जाती है। ये CP cache memory frequently executed data को ही स्टोर करता है, जो कि सीपीयू बार बार यूज करे और रैम से लाए, वो फ्रीक्वेंटली एग्जीक्यूटेबल डाटा जो है वो कैश मेमोरी यूज करता है। ये बिटवीन रैम और सीपीयू होता है। अगर रैम नहीं होगा वहां पे मेन मेमोरी होगा तो आप मेन मेमोरी ही लिखना, अगर दोनों होंगे तो रैम ही लिखना। अच्छा, ये स्मॉल होता है, एक्सपेंसिव होता है, लेकिन क्या ये स्मॉल रजिस्टर से होता है? ना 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 ना, ये तो दूसरे नंबर पे है। रजिस्टर सबसे स्मॉल, साइज देखो ना ऐसे साइज, तीसरे नंबर पे स्मॉल, मतलब सबसे स्मॉल ये, फिर ये बड़ा, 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 ठीक है। तो यहाँ पे बुक ने लिखा हुआ है, लेकिन इसका मतलब आप कंपेयर कर सकते हो ना रजिस्टर के साथ। कैसे बता मुझे, स्मॉल कौन रजिस्टर की कैची, स्मॉल ये। बता मुझे एक्सपेंसिव कौन रजिस्टर की कैची, सॉरी सॉरी, बता मुझे स्मॉल कौन कैच मेमोरी की रजिस्टर, सर स्मॉल है रजिस्टर। बता मुझे मोर एक्सपेंसिव कौन कैच की रजिस्टर, भाई मोर एक्सपेंसिव रजिस्टर ही है। इसको देखो, इसको देखो, मोर एक्सपेंसिव यही, स्मॉल यही, ठीक है ना, समझ आ रहा है ना? एक बार इसको ध्यान से देखना, बात खत्म। चलो ये बात तो ठीक ही ठीक हुई, मतलब बुक में ये लिखा है स्मॉल और एक्सपेंसिव रजिस्टर के मामले में, अगर रजिस्टर अगर हाँ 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 इनसे तो छोटा है कैश मेमोरी, इनसे तो एक्सपेंसिव है कैश मेमोरी, लेकिन अगर ऑब्जेक्टिव में ये भी हो ना तब ये टॉप पे आ जाता है। आपस में कंपेयर करना, अगर अगर आपको तीन चार ऑप्शन होंगे, ये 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 और ये, और बोला जाएगा आपको कि आप बताइए सबसे ज्यादा साइज किसमें होता है, तो आपको यह लिखना है। सबसे स्मॉल कौन होती है ये, सबसे ज्यादा स्पीड किसको होती है ये, मतलब एक दूसरे को कंपेयर करने के बाद ही आप आप कर सकते हो, ठीक है। अब नीचे आपके ये सामने ये मैं जल्दी जल्दी चलाऊंगा, आप इसको पॉज कर कीजिए और इन सवालों को कीजिए, ठीक है। क्या हो रहा है भाई इसके साथ, हाँ, और आपको मैं पीडीएफ भी भेजूंगा, पीडीएफ भी आप देख सकते हो और इन सवालों को कर सकते हो। मैंने ये सवाल पूछे, शायद एक क्वेश्चन कहीं पे गलत था लिखा था और पीछे आंसर उसका गलत था एक्चुअली, ठीक है ना। वहाँ पे मैं आपको यहीं पे बता दूंगा, बुक है मेरे सामने। हाँ, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व यहाँ पे शायद मिसिंग है ना, क्योंकि बीच में उसका आंसर पीछे गलत है। पता है क्यों? क्योंकि आंसर है पीछे कंटिन्यूअस आएगा। अगर आपके सामने अरिहंत बुक है, क्वेश्चन क्या था, which of the following is not an access mode. Access mode random mode भी होता है, सीक्वेंशियल एसेस मोड भी, रैंडम एसेस मोड भी, डायरेक्ट एसेस मोड भी होता है, कंटिन्यूअस एसेस मोड नहीं होता है। तो आंसर कंटिन्यूअस एसेस मोड ही आएगा, लेकिन पीछे आंसर गलत दिया हुआ है, पीछे आंसर शायद रैंडम दिया गया है, तो इसलिए मैंने वो क्वेश्चन डाला ही नहीं, क्योंकि आपके दिमाग में गलतियां आएंगी फिर। तो मैंने सोचा कि चलो डायरेक्टली ही क्वेश्चन आपको दे दिया जाए, और जितने भी क्वेश्चन हैं वो इसी टॉपिक के ऊपर हैं मेरे हिसाब से, मुझे नहीं लगता इसके बाहर कुछ होगा। अगर होगा तो आप नीचे कमेंट करो और उसके बारे में जवाब भी दे दो। तो ये सारे क्वेश्चंस थे और ये है आपका मेमोरी का लेक्चर नंबर वन। कल आएगा मेमोरी का लेक्चर नंबर टू और मेमोरी खत्म। Okay bye.